हेलो फेंज, आज मैं आपको मॉंस्टर ये 2014 की कोरियन थ्रीलर मुवे एक्स्प्रेंग करने वालो ये एक सिरियल किलर से रिवेंज लेने की एक स्टोरी है इसमें जादा कुछ स्पोईलर ना देत हुए, डारेक्ली स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें बॉक्स्टों दिखाई गई है ये एक बाजार में सबजिया सेल करती है बॉक्स्टों जरा स्टुपिड होती है और भोली भी होती है अबनॉर्मल की तरह ही ये कैरेक्टर हमें दिखाया गया है इसे बहुत सारी चीजे समझ में नहीं आती है यह जब छोटी थी तब इसकी मदर ने इसे गिरा दिया था इसकी वज़े से ऐसे हो गई है इसकी ग्रैंड मदर थी पर ये भी इसको छोड़ कर चली गई है इसकी Grandmother हमें Heaven से बाते करते हुए दिखती है और कहती है कि मैं तुम्हारे लिए वरी करती हूँ बॉक्सोन सबजिया सेल करती है और अपनी चो लिटल सिस्टर है इसके Education के लिए पैसे वेगरा इकटा करती है इसके बात नेक सेन में हमें एक सांग दिखाया गया है वो एक बड़े Businessman की यहां Meeting के लिए आया हो ओता है यह जो Businessman होता है यह उसे कहता है कि मुझे एक Tribal हो चुका है मेरे जो Factory थी वहाँ एक Worker काम करती थी Factory में उसे कम पैसे मिल रहे थे इसलिए उसने Strike की बहुत सारे लोगों को बढ़ गया मैं उसे समझा रहा था पर वो मान ने रही थी तो जारा जहापड मैंने उसे मार दिया उसने Record कर लिया था अब ए Recording मुझे दिखा कर रहे मुझे Blackmail कर रही है 300,000 डॉलर से मांग रही होती है इकसांग जो होता है इसके Financial Situation अच्छे नहीं होती इसके Wife को एक बार में काम करना पढ़ रहा होता है इसे 300,000 डॉलर सुनकर बहुत ही अलग लगता है Businessman फिर इकसांग को कहता है यह जो पैसे है यह उस लड़िये को जाकर दे कर आओ मैं इन पैसो को लेकर किसी को भी Trust नहीं कर सकता इकसांग भी इस काम के लिए रेडियो हो जाता है पर इस पैसो से अपने जो लोन उसने लिए होते है यह वो पे कर देता है अब हमें इकसांग का एक बच्पन का सीन दिखाया गया है एक घर के ऊपर के Storage Room में बिठा हो है अपने फादर से डर कर वहाँ हो है उसके फादर ने उसे बहुत मारा है वहाँ फिर उसका छोटा प्रदर आता है उससे बुछता है क्या तुम चाहते हो कि मैं उसे मार दू क्या फिर तुम मेरे साथ खेलोगे इकसां उसे बहाँ से निकल जाने के लिए बोलता है उसे थोटा सा भी सिरेसर नहीं लेता थोड़े टाइम बाद इकसां अपने फादर की स्क्रीम सुनता है यह जो उसका चोटा प्रदर था इसने उसके फादर को मार डाला था अब नेकसिन में हमें टीसू दिखाए चाता है यह इकसां का ही चोटा प्रदर है यह हमें रात में माती के पॉर्ट्स बनाता हो दिखता है इसके शरीर पर बहुत सारे टैटू इसने बना हुए होते हैं टैटू बनाते हो खुल निकलता है पर यह कुछ फील नहीं करता अब नेक सिन में हम फिर से बॉक्स हो उसके बाजार में दिखाई कही है जिस स्पोर्ट पे सबजी है सेल करती है यह स्पोर्ट किसी और का है जिसका है स्पोर्ट है इसने कुछ आदमें बेज़े होते हैं यह स्पोर्ट खाली करवाने के लिए यह वहाँ से जाने रही होती है यह सबको कही थी है कि यह मेरी ग्रैंड मा का था यह मुझे मरने से पहले देखर कही थी मैं नहीं चोड़ सकती यह अपना स्पॉट नहीं चोड़ रहे होती तो एक आदमी इसे उठाता है और बाहर भेटता है यह भागते-भागते आती है एक सबजी रही थी है और इसके सर पर फोड़ देती है जब शाम हो जाती है तब उसकी छोटी सिस्टर स्कूल से आ रहे होती है और यह दोनों हिल पर मिलती है उसकी छोटी सिस्टर उसे मलम पटी करती है और समझाती है कि यह हमारा स्पॉट नहीं है यह जो लैंड है यह एक्चुल में दुसरा कोई ओन करता है तुम्हें इनके पीछे नहीं लगना चाहिए पर बॉक्सरों में पता है कि यह स्टूपिड है तो इससे यह समझ में नहीं आता अपना जो लॉजिक होता है कि ग्रैंड मदर ने मुझे लैंड दी है इससे पे वो अडी रहती है अब नेक्सिन में हम दिखता है इससे तुम्हें बढ़ना है यह जौब उसे देना चाहता है तुम्हें अपना फोन में गरा सब कुछ बदल दिया था और अचनक तुम मुझे कॉंटेक करे हो इसससे बारे हो बेठे हो होते है यहां कुछ कुस्टमर होते है जो बहुत ही लौड होते है इकसान को इससे तकलिफ हो रही होती है तो बहुत ही जोर से टीसू कहता है कि यह कौन बास्टर है जो इतनी जोर से बात कर रहे है जो आदमी जोर से बात कर रहा होता है वो अब यहां आ जाता है वो टीसू के उपर हाथ रखता है तो टीसू उस पर बहुत ही छिर जाता है चॉपस्टिक्स लेता है और इसके गले में डाल कर इसका मर्डर कर देता है इस आदमी के साथ जो भी सब लड़किया होती है इनको भी वो मार देता है जैसे कुछ भी नहीं होआ इस तरह से अपने ब्रजे से बात करने लग जाता है कहता है कि मदर के सी है अपने मदर के लिए एक सांगो कुछ पैसे हो देता है मदर के विटामिन्स के लिए यह पैसे उसे देता है इसके बाद हमारा next main character नानी दिखाई गई है नानी के घर पर उसके landlord आती है वो कहती है कि तुम्हारे sister कहा है नानी और उसके sister ने बहुत दिनों से अपना rent पेनी किया है ये landlord उसे कहती है कि अगर तो ने पेनी किया तो मैं तुम दोनों के घर से बाहर निकाल दूँगी नानी कहती है कि मेरे sister अब घर पर नहीं है थोड़ी देर बाद उसे आने के लिए कहती है जब एक घर में आती है तो उसकी sister वही होती है अंदर जाकर अपने sister को यह सब वो बता देती है sister उसे पुषती है कि तुम्हारे तीन विचेश क्या है मुझे बताओ नानी केती है कि मुझे अपना डॉक जाईए और एक अपने घर में तुम्हारे साथ मुझे रहना है नानी की सिस्टर बोलती है कि यह सब सच हो सकता है एक्चल में जो सिस्टर यही बिजनेसमैन को ब्लैक मिल्क कर रही थी अब बिजनेसमैन 300,000 डॉलर्स इसे देने वाला है तो इसे वो घर वेगरा बाई कर सकती है अब थोड़े दिर बाद फिर से दर्वाजा खटकड़ाया जाता है और इस बार यहाँ टीसू होता है टीसू से बोलता है कि तुमने जिस फोन से रिकॉर्ड किया था वो फोन मुझे चाहिए नानी की सिस्टर कहती है कि पहले तुम मुझे पैसे दो यह कहता है कि मेरे पास पैसे नहीं है यह दर्वाजा बन करने वाली होती है टीसू से कहता है अगर तुमने ये दर्वाजा बन कर दिया तो मैं तुम्हें मार दूँगा पहले भी बिजनेस्मैन ने कुछ आदमियों को भेज कर इसे डरानी की कोशिश की थी पर ये डरी नहीं थी इस बार भी उसे वैसे ही लगता है और डोर बन कर लेता है टीसू बहुत ही फिट और इंटलिजन्ट होता है ये दीवार कोटकर अंदर आ जाता है नानी अंदर के रूम में बरतर मांज रही होती है तब ही इसके कुछ आवाजे सुनाई देती है यह जब दरवाजा कोलती है तो टीसू उसके सामने होता है इसकी सिस्टर को उसने मार दिया है उसकी dead body इसे दिखती है यही सीन खतम हो जाता है रात में टीसू ट्राइव कर रहा है यह हमें दिखता है उसके ब्रदर का call आप होता है यह अपने ब्रदर को बुचता है यह जो सब पैसे थे इसका तुमने क्या क्या था अपनी financial situation ब्रदर उसको समझाता है वो कहता है कि मेरे पास कोई option नहीं था टीसू कहता है कि तुमारी वज़े से सब mess हो चुकी है यह फिर घर आता है नानी को भी घर लेकर आता है एक wine की bottle निकालता है और से glass में बढ़ता है वो कहता है कि अब हमें एक game खेलेंगे जब तक मैं bottle खतम नहीं कर देता तब तब मैं यही रुकूँगा और तुम यहाँ से भागोगी अगर तुमने किसी से help ली तुम्हें उन्हें भी मार दूँगा तुम अगर छुप गी और मैं अगर तुम्हें ढोडनी पाया तो तुम बच जाओगी यह फिर glass पूर करता है और नानी भागने लग जाती है अब नेक्सिन में हमें फिर से बॉक्सोन और उसकी सिस्टर दिखाई गई है बॉक्सोन आज बहुत ही दुखी होती है क्योंकि उसका spot अप जाने वाला है बॉक्सोन की सिस्टरों से कहती है कि आप मैं बहुत पढ़ने वाली हूँ हायर एजुकेशन के लिए मैं सीवाल में जाऊंगे वहां में अच्छे से डिग्री लोंगे और हम दोनों अच्छे से रह सकेंगे हम पूर है इसलिए हमें सब तकलिफ देते हैं बहुत जादा पैसे कमाऊंगे और हम रिच हो जाएंगे बॉक्सटोन केती कि तुम चली जाओगी तो मैं आकेली पड़ जाओगी मैं भी तुम्हारे साथ आओँगी फ्लोर सीव करूँगी खाना पकाओँगी कुछ भी करूँगी पर तुम्हारे साथ ही रहूँगी उसके सिस्टर कहती है कि यह पॉसिबल नहीं हो पाएगा पर बॉक्सटोन सुनी नहीं रही होती है इस पर इन दोनों में एक हेल्दी फाइट हो जाती है यह दोनों फिर हसने लग जाते है और यह दूसरे को हग करते है भागते भागते नानी इनके घर आ जाती है इसे ये सब question पुछते कि तुम्हारा घर का है तुम्हारे parents का है पर एक कुछ ये बोलने रही होती इसे डिनर देते है बाद में नानी कहती कि इसकी sister है अब इसे ढूडने वाली होती है राद में नानी इनके साथ ही सोती है एक दिन जब सुबह होती है तो बॉक्सोन की sister नानी को सिटी में लेकर जाने वाली होती है ये सब जाने के लिए निकलते है पर बॉक्सोन की sister अपना जिम का खलोद भूल जाती है वो बॉक्सुन को घर जाने के लिए बोलती है और फटक से उसे लाने के लिए कहती है जब रस्ते से जा रहे होते है बहुत जादा फॉग वहा होता है इस फॉग में ही नानी को टीसुन दिखता है यह फिर भागने लग जाती है बॉक्सून की सिस्टर नाने को डिफेंड करती है इसलिए टीसून उसका गलाद आबाता है बॉक्सून जब जिम के कबड़े लेकर आती है तब देखती है कि वहाँ कोई भी नहीं है उसे जंगल में से आवाजे आती है वहाँ भागते भागते चाती है टीसून उसके सिस्टर को मारने वाला होता है तब एक पत्थर लेती उसके सर में डाल देती है अपनी सिस्टर को लेकर भागते-भागते एक फिल्ड में आ जाती है वहाँ उसे नीचे रख दिती है कि अभी मैं हेल्फ लेकर आती हूँ वो पुलिस को कॉल लगाने वाली होती है बॉक्सून को लगता है कि डिसून मर चुका है जो पुलिस को कॉल करने के लिए जाती है और वो आपस आती है तो उसकी सिस्टर वहाँ नहीं होती डिसून ने उसकी सिस्टर को ढून लिया होता है नेक सिर में हमें दिखता है कि एक सांग एक गैंगस्टर के पास आया हुआ होता है उसे एक आदमी चाहिए होता है एक सांग अपने बेदर टीसू को बहुत ही हिट करता है और उसे उसे मारना है इसके सुपारी देने के लिए इस गैंगस्टर के पास हो आया होता है एक गैंगस्टर फिर एक आदमी उसे देता है कि इसे उसके घर लेकर जाओ ये उसे मार देगा बॉक्सिन के फार पर पुलिस आती है वो बहुती रोरी हुती है कि उसके सिस्टों से मिलनी रही वो जब सिच्छेशन थी ये सब उसे बताती है ये stupid लगती है तो पुलिस इस पर believe नहीं करती है ये बोलने बोलने में ये भी कहती है यह उन दोनों की fight हो चुकी थी पुलिसों से कहती है जनरली ऐसा ही होता है कि fight होने पर यह खुद ही चले चाते है तो मैरे sister भी खुछ से ही चली गई होगी इस पर बेली उना करते होए वहाँ से चले चाते है अब एक सांग टीसो के पास आजाता है एक सांग टीसो से पुछता है कि वह फोन का है टीसो कहता है कि वह मल चुकी है पर उसका फोन मेरे पास नहीं है जो उसकी चोटी sister यानि की नानी के बारे में बताता है कि वह भाग गई है इसका brother इस पर छिर जाता है कहता है कि वह ही phone दो important था और इस चोटी लड़की अगर किसी को भी कुछी बता देगी तो हम सब trouble में आ सकते है टीसो कहता है कोई problem नहीं होगा मैं उसे मार दूँगा इक सांग ने जिस आदमी को टीसो को मारने के लिए लाया होगा होता है इसकी आवाज टीसो सुन लेता है यह आदमी और टीसो इन दोन में बहुत ही fight होती है यह टीसो पर बहुत ही भारी बढ़ रहा होता है तो इक सांग को लगता है कि अब टीसो मरी जाएगा इक सांग फिर बाहर आ जाता है अपनी गाड़ी के पास आकर wait करने लग जाता है थोड़ी देर बाद टीसो उस आदमी को मार कर भार आता है इक सांग जाकू लेता है और उस पर चलाने वाला आता है टीसो वो रोक लेता है टीसो एक सेकंड सोचता है और बोलता है कि जाने तो यानि कि वो अपने ब्रदर को नहीं मारने वाला वो कहता है कि चलो मदर के बाश जाते हैं कुछ खाना खा कराते हैं इनकी मदर का एक रेस्टोरन उटता है और वहाँ अब ये सब खाना का रहे हैं अपनी मदर को उसके वैटामेंस के लिए ज़रा पैसे भी वो दे देता है इनको और एक चोटा प्रदर होता है कि इसकी पड़ाए कैसी चल रही है टिस्टो के मदर उसके चोटे प्रदर के लिए बहुत ही प्रौट होती है यह लोयर बनने वाला होता है टिस्टो ने अपने प्रदर के लिए भी अच्छा सा एक मोबाइल आया हुआ होता है ये डिनेर फिर सीरियस हो जाता है टीसू अपने मदर से कहता है कि क्या तुम्हें याद है कि जब मैं छोटा था तीन दिनों के लिए तुम मजे एक कमरे में बंद करकर रखती थी मैंने चोरी की है इसा तुम्हें लगता था ये पैसे हमेशा एक सांग नहीं लिये थे ये कहकर फिर टीसू वहाँ से चला जाता है एक सिन में हमें दिखता है कि बॉक्सू एक ओल लेड़ी के पास आई हुई है बॉक्सू के लगता है कि इसमें जरा पावर है और उसकी सिस्टर का है इसकी लोगेशन उसे बढ़ा सकती है ये लेड़ी फिर एक जगा पर पॉइंट करती है ये वोट्स में से घूमती है इसकी सिस्टर उसे कहीं भी नहीं मिलती रात में इसे सबना आता है इसमें इसकी सिस्टर उसे पता रही है क्यों मर चुकी है नानी फिर घर आ जाती है बॉक्सोन उसे पुछती है मेरी सिस्टर का है यह आदमी कौन था जो तुम्हें मारना जाता था उसकी सिस्टर उसे मिलने रही तो बॉक्सोन रोने लग जाती है ये लेट की फिर कही थी है कि मेरी भी sister को इसने मार दिया है ये उसके घर पर मुझे लेकर गया था मैं वहाँ से भाग कर यहाई थी बॉक्सोन कही थी कि मुझे उसके घर लेकर चलो बॉक्सोन उस ओल लेडी के पास आती है उससे poison लेती है इस ओल लेडी ने अपने ही पती को इस poison से मार दिया होता है वोक्सोन फिर चाकु से practice करती है कि टीसोन को कैसे मार सकती है ये दोनों woods में जाते है और नानी को कुछ location समझ में ने आ रहे होती है वोक्सोन उस पर चीर जाती है वोसे बहुत मारती है थोड़ी देर बाद इसे ही बुरा लगने लग जाता है कहती है कि मैं बहुत ही sorry हूँ मुझे तुम्हें नहीं माना चाहिए था नानी भी रोने लग जाती है और एक दूसरे खोक करती है ये फिर थोड़ी देर बाद टीसो का घर होता है ये डोन लेते है नारी घर के बाहर ही बैटती है टीसो अगर आ गया तो इसके खबर देने का कामबू करने वाली होती है बॉक्सोन फिर बेस्मेंट में आती है यहाँ बहुत सारे माती के पॉट्स बनाए होते है एक्च्वल में टीसो जब किसे को मार देता है तब उसको जला कर उसकी एशेस से यह माटी के पॉट्स बना देता है बॉक्सोन के सिस्टर के साथ भी इसना यही किया होता है यहाँ बहुत सारे पॉट्स हमें दिखते है और इस पॉट्स के पास नाम होते है यानि इन सब लोग को इसने मार दिया है बॉक्सून की सिस्टर का पॉट भी यहाँ वो दिखती है जब वे बैस्मेंट में होती है तब ही टीसून आ जाता है नारी फिर खेड़के से आवाज लगाती है बॉक्सून ने जो पॉजन लाया होता है ये टीसून के पानी वो मिला देती है और घर में ही छुप जाती है टीसून घर में आता है थोड़ी आवाज वसे सुनाई देती है खेड़के से देखता है तो नारी को स्पॉट कर लेता है नारी भागती है जंगल में छुप जाती है पर उसे पकड़ी लेता है वो उसे घर लेकर आता है और बर्नर में रख देता है उसे अब जलाने वाला आता है नारी के थी है कि प्लीज मुझे मन मारो जो फोन तो मैं चाहिए इसकी लोकेशन मुझे पता है नारी और टी सुन फिर दोनों गाड़ी में बेटते है नारी एक पेपर पर लोकेशन लिखती है और बॉक्सोन के लिए पीछे छोड़ कर जाती है बॉक्सइन को भी लोकेशनमिलजाती है Tina और नारी दोनों स्टेशन पर आती है वहाँए ज़ो फोन होता है एक लॉककर से निकाल लेती है वहाँ पे बॉक्सइन आ जाती है इसके जो सब पैसे होती है ये टैक्सी वाला ले लता है Tisin नानी को ले जा रहा है ये boxoon को दिखता है Tisin ने अपने ब्रदर को भी यहाँ भुला योता है Tisin को अपने ब्रदर के साथ अब lunch करना होता है उसका ब्रदर सुसे phone ले लेता है और कहता है कि आज मैं नहीं कर सकता आज ज़रा मुझे extra गाम है टीसून उसे बहुत इंसेस्ट करता है फिर युशे मना कर देता है टीसून बहुत इचीड जाता है वो इसके कार का काज जोता है वो फोर्ट देता है ये दोनों ब्र può-धरस अब जब फाइट करें तो नानी वहाँ से भाग जाती है और Boxoon के पास आ जाती है Boxoon और ये दोनों भागने लग जाते है T-Soon भी इसके पीजे भागता है यी को Psalter से हेल्प मागते है पर T-Soon इन सबको मार देता है Xan के पास जो mobile है यसे वो डार्टा निकालता है और ये देखता है कि इस mobile पर क्या है इस मोबाइल में जो बिस्नेसमेन था, इसने नारी को सिस्टर को बहुत मारा था इसकी वीडियो होती है ये फिर बिस्नेसमेन को कॉल लगाता है, ये इसे भी प्रैकमेल करने वाला होता है टीशो से नारी और बॉक्सोन ये दोनों पीचा चुड़वाती है और अब स्ट्रीट पे रोती है इन्हें बहुत ही भूग लगी होती है ये पर इनके पास पैसे नहीं होती है भूग लगकर एक सुन बैट जाती है वो कहती है कि अब मैं नहीं चल सकती है नारी फिर कहती है कि यही रुको मैं कुछ खाने के लिए लाती हूँ नारी फिर आके जाती है एक होटेल से एक पॉट चुरा जाती है और बॉक्सोन के पास आ जाती है बॉक्स होना से कहीं भी नहीं मिलती है ये दोनों एक दूसरे को ढूण नहीं बाती तो ये बहुत डिस्टब हो जाती है थोड़ी देर बाद फिर एक दूसरे को ढूण लेती है ये कहती है कि तुम कहा चली गई थी एक दूसरे को हग कर दिया और रोने लग जाती है फिर से कभी भी ऐसा नहीं होगा एक दूसरे से वाधा कर दिया अब नेकसिन में हमें एकसान दिखता है उसे गैंगस्टर को कॉल आय हुआ है या अपने मदर की रेजिस्टॉरंट में इस गैंगस्टर से मिलता है गैंग्स्रों से कहता है कि एक आदमी को तुम मुझसे लेकर गए थे इस आदमी का क्या हुआ जो भी सब situation हुई है यह इकसान उसे बता देता है उसे वो help मांगता है अब टीसू को मारने के लिए गैंग्स्रों से help करने वाला होता है इसके बाद बॉक्स्रों और नारी दोनों खाना खाते है बॉक्स्रों नारी से बुशती है कि क्या तुम मेरे साथ रहोगी मैं तुम्हें सिस्टर की तरह ट्रीट करूँगी मैं तुम्हारा खयाल रखोंगी तुम्हें स्कुल में में बेजूँगी नारी इस पर कुछ भी नहीं भोलती एक सांग फिर टीसु को कॉल लगाता है उसे कहता है ये खाना खाने के लिए रेस्टार्ण में आ जाओ खाना खाने के बाद बॉक्सोन और नारी फेसे स्टीट से चल रहे होते है रहे उसे फेसे टीसुन दिखता है पर इस बार ये पुलिस स्टेशन के पास ही होते है ये पुलिस स्टेशन में गुच जाते है बॉक्सोन टॉलेट के लिए जाती है तब ये नारी को टीसुन लेकर जाता है ये उसका अंकल है ऐसा केकर पुलिस को चला गया होता है बुकसुन वहां थी तो इंक्वारी करती है कि नारी कहा है पूलिस ओफिसर इसे पता दे देता है उससे कहता है कि यहाँ तुम्हें जाना है यहाँ तुम्हें सिस्टर है इसके बाद टीस।न अपने मदर की रेश्टार्ट में आ चुका है टीसू की मदर को भी पता होता है कि अब इसे सब लोग मार देने वाले हैं टीसू की मदर उसे गहे थी कि तुम जब चोटे थे तब तुम्हें हमारे डोर पर कोई छोड़ का चला गया था मेरे हस्बाट ने मुझे पताया था कि मैं तुम्हें नहीं रख सकती पर मैंने बहुत ही जित की थी मुझे सब मेरी फ्रेंस के दी थी कि ये गलत है इस बच्चे को रखना सही नहीं है पर मैं मेरी जित पर अड़ी रही थी पर मुझे क्या मालूम था कि तुम ऐसे निकलोगे ये सीरियल गिलर है तो इसकी मदर भी इसे हेट करती है वो टीसू के कहती है कि तुम अजीब हो इसी वज़य से तुमारी मदर भी तुमें छोड़ कर चली गई थी टीसू के पीछे जो गैंस्टों होते वो बैठे हुए होते और वो कुछ आवाज नहीं कर रहे होते टीसू यह नोटिस करता है मदर से किता है इतने शांदी से कैसे खाना खा सकते है यह फिर उटता है और यह गैंस्टों से मारने वाले होते है पर यही सब लोगों को मार देता है टीसू की मदर एक सेगन में अपनी टोन चेंज कर लेती है वो कहिती कि टीसू बहुत ही अच्छा है तो अपनी फैमिली के बहुत ही खायाल रखता है टीसू असने लग जाता है कि उसने अभी इसे फिर से माफ कर दिया है जिस गैंग्स्टर को टीसू ने अभी मारा था इसमें सीख जिन्दा है वो एक बड़ी सी बॉटल लेता है और टीसू को इससे बहुत मारता है टीसू की बॉड़ी को वो फिर उसके ट्रंग में डाल देता है गाड़ी में नारी को टीसू ने रखा हुआ होता है टीसू की मदर फिर नारी को अंदर लेकर आती है उसे कुछ खाने के लिए देती है बॉक्सों के पास पैसे नहीं होते है इसके पास बेसे नहीं है, इसे टेक्स के से बाहर निकल रहा होता है, पर यह सुन्दी नहीं, यह कहती है कि मुझे नारी को बचाना है, इक सांग अब नारी को लेकर जाने वाला होता है, पर उसके मदर कहती है कि इसे मद लेकर जाओ, नारी उसे बहुत इक्यूट लगती है, और कहती ही कि मेरे साथ रह सकती है इससान मारने रहता इनमें थोड़ी से फाइट हो रही होती है तब ही टीसू आ जाता है जो गैंसर जिन्दा था उसे वो मार देता है यह सब उससे बहुत ही डर जाते है यह उसे कहते हैं कि स्माइल करतो यहीं लगता है कि टीसू अब इनने फिर से माफ कर देगा पर इस बार हिसा नहीं होता यह इन दोनों को मार देता है बोक्सोन टैक्सी से भागते बागते इस रेस्टारण में आ जाती है टीसो का धहन नहीं होता तो बोक्सोन एक बड़ी सी नैफ लेती है वो असके पेट में डाल देती है टिसू नारी को मारने वाला था उसका गराग अट रहा था तो नारी अब उटने रही बॉक्सव नारी के पास आजाती है उसे लगता है कि मर गई है और वहां रोने लग जाती है टिसू फिर अपने पेट से चाको निकालता है और उट जाता है इन दोनों में फाइट होती है बॉक्सवन अब बहुत ज़्यादा चीड़ गही होती है एक चेर से टिसू के सर पर डालती है टिसू जब गिर जाता है तो गलागा उटकर उसे माल देती है जब फिर से नारी के पास आती है उसे गले लगाती है नारी को फिर होशा जाता है बॉक्सवन रहने लग जाती है ये फिर एक दोनों को हक करते है नारी उसे कहती है कि मुं तुमारे सात ही रहंगी ये दोनों एक दूसरे को I love you कहते है वाह फिर वो business man आता है जो फोन उसे चाहिए था यह फोन ने उसे दे दे थे इस इस इशू को वो ज़्यादा बढ़ाने नहीं चाहते अब नारी स्कूल में जाती है और बॉक्सून फिर से अपना काम करती है नारी जब स्कूल से वापस आती है तो बॉक्सून के पास बहुत सारे पैसे होते हैं थोड़ने रही थी इसे ट्रबल हो रहा था तो इसका ओनर उसके पास आया था इस नहीं बॉक्सून को बहुत सारे पैसे दिये और कहा कि अब यह जगा खाली कर दे और बॉक्सून उसका मानी नहीं इन दोनों में फाइट होगी और फिर से सबजी उसने उसके सर पर मार दी यह ओनर भी इसके लिए कुछ भी नहीं कर पाया यह पैसे भी बॉक्सून लेकर चली गई होती है यही मूवी खतम हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहत हो तो प्लीज प्लीज चानल सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया